साहित्य ऑनलाइन, मुझे लगता है कि वाकई इस टेक्नोलॉजी ने सपोर्ट ही किया है साहित्य को, क्योंकि आ, हर आ, जो कल तक अपने आप को आम शख्स कहता था या समझता था, आज हर किसी के पास चूंकि मोबाइल है और उसमें कई सोशल साइट्स हैं, तो जो लिखने के थोड़ा बहुत भी शौकीन है तो अपने बारे में ही, अब कहीं वो ट्रैवल ही करने जाते हैं तो चार लाइनें ज़रूर लिख देते हैं, उसके साथ फोटोग्राफ्स ज़रूर वो लगा दें, लेकिन चार लाइनें लिखते हैं, अपने बारे में बताते हैं, उस जगह के बारे में बताते हैं, तो कहीं ना कहीं ये भी ऐड करता है।
नहीं हाँ। नहीं ऐड करता है, मुझे उसमें कोई दिक्कत नहीं और वो ऐसा होना भी चाहिए। देखिए वैसे भी देखिए मैं हमेशा ही मानता हूँ कि आप ख़राब लिख रहे हैं, आप कोई गोली तो चला नहीं रहे दुनिया में, है ना। और आप देखिए ऐसे इसको ऐसे लेना चाहिए जो ख़राब भी लिखा जा रहा है। जैसे मेरे को दिक्कत वहाँ पे नहीं होती, जैसे आपने एक कहानी लिखी एक पेज की और हमें बहुत लोग भेजते हैं, हमसे एक्सपेक्टेशन भी कि हम ऐसे मैसेज का रिप्लाई करें, हम कोशिश भी करते हैं। भेजने के बाद पता चला आपने एक पैराग्राफ उनका पढ़ा और आपने कहा कि नहीं ये अच्छा नहीं है, तो अगला आदमी बोलता है या अगला लड़की जो बोलती है जिसने भेजी होती है वो मैसेज, कहते हैं आप तो ये बोल रहे हैं फेसबुक पे तो सौ लाइक आए हुए हैं इस पर, तो है ना, तो अब आप ये कैसे चलेगा। तो वो थोड़ी सी दिक्कत हम लोग को भी होती है कि अब हम हम कोई है संपादक या कुछ इस तरीके के तो है नहीं ना, हमारी समझ है, और हम पोलाइटली उसको इसलिए जवाब भी दे देते हैं कि भाई हमारी किताब खरीदेगा कल कोई है। <laughs> तो और तो उसमें कोशिश रहती है कि हम अच्छा करें, अच्छा उसमें, लेकिन कहीं ना कहीं ना जैसे वो एक रफ रजिस्टर की तरीके से है फेसबुक या जो पूरी राइटिंग है, उसको इतना सीरियसली भी नहीं लेना चाहिए। हाँ हाथ साफ करने के लिए अच्छा है, आप करते रहें और उसको करें, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को करना चाहिए। आप देखें ना कितने ओपन माइक हो गए हैं, लोग जाते हैं वहाँ पे, और ओपन माइक पे आप 95% जो थीम है वो यही है ना कि कोई छोड़ के चला गया, यही तो हो रहा है वहाँ पे, मतलब मोस्टली तो यही होता है ना, वो छोड़ के चली गई और वो एक कविता हो गई इस टाइप का मोस्टली, बाकी तो क्रांति है पाँच परसेंट उसमें।
तो ये कहा तो ये भी जाता है ना कि जब तक तकलीफ या दुख या हार्ट ब्रेक ना हो तब तक कुछ निकलता ही नहीं है।
अरे ऐसे भी राइटर हैं, मैं बता रहा हूँ, राइटर लोग चालू होते हैं, दुख वुख सब नकली हैं उनके।
बिल्कुल, अभी जिस तरह हम फेसबुक की बात कर रहे थे, मैं एक लड़की को जानती हूँ जो बिल्कुल एक छोटे से कस्बे में रहती है, हम सभी शायद जानते होंगे। उसके लेखन ने, वो कुछ नहीं लिखती थी, छोटे छोटे शहरे मोहब्बत के किस्से या शहरे इश्क के किस्से करके छोटी छोटी सी फेसबुक पे डाला करती थी। मरियम उस्मानी नाम है उसका। तो अचानक से मेरा ध्यान गया, मैंने कहा मरियम तू इतना, तुम इतना खूबसूरत लिखती हो, कहीं भेजती क्यों नहीं हो? फिर उसने शायद, शायद उसको आहा ज़िंदगी ने छापा, लेकिन वो एक बिल्कुल मुस्लिम घराने की अकेली लड़की है, माँ नहीं है, पापा डॉक्टर है, आसपास बिल्कुल एक क्लोज्ड वो है, और बल्कि वो अपने चेहरा भी नहीं डालती है। वो इतना खूबसूरत लिखती थी। तो आपको कई बार फेसबुक पे ऐसे ऐसे साहित्य पढ़ने को मिलता है कि आप हिल जाएं। इतना खूबसूरत लिखने ला-, वाले लोग भी हैं और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें उन्हें सामने लाते हैं।
और एक
मैं हमेशा ऐसी कोशिश करती हूँ कि जो मुझे ऐसे बच्चे मिले तो मैं उनको आगे लाऊं।
और एक एक्सट्रीम मैं बता दूं, यहाँ पे इतने सारे लोग बैठे हैं कि ऐसा भी एक एक्सट्रीम है कि कई सारे लड़के भी लड़कियों के नाम से वहाँ पे लिख रहे हैं, ऐसे लोग हैं, मतलब उनके
अच्छा।
तोता वाला,
वहाँ पे ऐसे लोग हैं वहाँ पे, ऐसे हैं ना।
तोता वाला ठाकुर।
हाँ वो थे एक आध दो सब, नहीं फेक आईडी नहीं, उसमें भी लड़ाई कर रहे हैं कि हाँ वो है।
वैसे फेक आई नहीं नहीं नहीं, इस इस इस
पर लिख तो रहे हैं ना।
हाँ लिख रहे हैं। नहीं नहीं, मेरे को वैसे भी देखिए, मैं आपको एक चीज़ बड़ी ईमानदारी से बताऊँ, जब भी मुझे लगता है कि ज़िंदगी बड़ी बेकार है और ये है, तो मैं उस लड़के के बारे में सोचता हूँ जो अपना एक फेक लड़की का आईडी बना के उस समय किसी को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज रहा होता है।
इस बात को मैं एक्सेप्ट करती हूँ।